Hello Friends, Welcome to my channel Preeti Beauty Station और कैसे हैं आप सब? Friends, इस वीडियो में मैं आपके साथ अपना Hair Care Routine शेयर करूँगी जो कि मैंने पूरे मन्त अपना Hair Care Routine जो है किया है इस vedix के Customized Ayurvedic Hair Care Kit से आपने इस Customized Hair Care Product को कही नहीं जरूर देखा होगा क्योंकि बहुत ही इसके अड़िटाइजमेंट आती है फेस्बुक पे इंस्टा पे या कहीं पे आपको ये कस्टमाइज हैर केर किट जरूर दिख गया होगा कि जो प्रड़क्ट से वो काफी ज़्यादा प्रॉमिसिंग बताय जाते हैं जो भी आप अड़िटाइजमेंट देखेंगे तो वेदिक्स के इस कस्टमाइज हैर कर किट के बारे में मेरा अपना रिव्यू क्या है वो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी तो इस हैर कर किट को यूज करते हुए मुझे एक महिने हो चुके हैं क्योंकि ये वन मंत का सब्स्रिप्शन किट है और ये वन मंत और सिक्स मंत का होता है अगर आप वन मंत का चाहें तो वो लें सिक्स मंत का चाहें तो आप सिक्स मंत वाला ले सकते हैं तो ये वन मंत का कि तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम बात करेंगे इसके प्राइज पैकेजिंग और सारी फॉर्मेलिटेज जो हमें इस किट को आडर करने के लिए करने पड़ती है बहुत अच्छी पैकेजिंग है काफी अच्छी क्वाल्टी का यह बॉक्स है तो मुझे पैकेजिंग देखती ही बहुत अच्छा लगा था इसको जब आप ओपन करते हैं तो आपको अपने जो है प्रोड़क्ट्स इस तरीके से मिलते हैं यह मैंने खोल के रख दिया है नही इसमें आपको अपने जो भी हैर केर प्रोड़क्ट्स होते हैं वह इसमें आपको मिलते हैं बहुत ही अच्छी पैकेजिंग लगी मुझे बॉक्स की जो प्राइजिंग है वो है कुछ 2799 ओफर में आपको अभी मैं देखती हूं तो ट्रिपल नाइन में आपको यह तीनो प सीरह में उसे कस्टमाइज करके आपको भेजते हैं तो उन्हें कैसे पता चलता है कि आपकी है प्रॉब्लम क्या है याप इनकी वेबसाइट पर जाएंगे आपके हैर के खिट को कस्टमाइज करने के यह आप उसे 50 से जाधा क्वेस्टे पूछते हैं उस क्वेस्टेन में बहुत सारी बहुत बहुत तरह काने पसंद करते हैं मतलब ऐसे बहुत सारे बहुत सारे question होते हैं जो आप से यह लोग पूछते हैं इस question के according वो आपको एक chart बना के देते हैं तो वो chart जो है मेरा आया था जो है वो मैं आपको screen पर दिखाऊंगी तो प्रितिस current ayurvedic profile जिसमें वो वत पित और कफ के बारे में आपका एक balance chart बना कर देते हैं तो इसमें लिखाए यौर dominant dosas are pit and what balancing these two dosas is the key to stopping your hair fall तो इनके according जो है आपका जो hair fall हो रहा है वो हमारे body में हमारी body में 3 तरह की दोशाज होते हैं pit, what and cuff तो आपने बहुत बार अपने parents को कहते हुए सुना होगा कि वत पित और कफ के बारे में कि जैसे मुझे यह headache वगेरा होता है तो मेरे father बोलते है कि तुम्हारा pit ज्यादा हो गया होगा तो तुम्हें headache हो रहा है तुम अपना मसाले वाला खाना काम करो या जो भी है तो इस तरह के से बहुत knowledge मुझे इस चीज में नहीं है और मैं इनके हिसाफ से आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ तो यह वत पित और कॉफ जो होता है वो हमारे हैरफॉल हो रहा है तो इस चार्ट के अकॉर्डिंग ही वह अपना जो है हरबल प्रड़क्ट अर्वेदिक किट जो है उसे रेडी करके आपको भेजते हैं तो मैंने देखा इसमें अलग-अलग जो प्रॉब्म्स होते हैं उनके लिए अलग-अलग किट आते हैं अलग पैक इनके ऊंग यह है आर्वेदिक एनके अर्वेदिकli हैरफॉल अंको ब्हुत है थीके क्योंकि बहुत है यह हैнов प्रॉब्म्स है मेरे स्ट्रेट हैआरों हाईमरी बहात जाधा ऑइल्य है और अर्मेरी चैल्ब-बहुत है ऐड़ ज़ादा होते है। तो इकली है जो है है और यह कोई भी इसमें केमिकल नहीं है, यह सिलिकॉन फ्री है, और सेफ एंड एफेक्टिव है, डॉक्टर फॉर्मिलेटेड है यह, हर्बल इंग्रीडियन्स है इसके अंदर, और यह ऑईल जो है मैं अप्लाइ करती हूँ, बहुत ही लाइट वेट है यह ऑईल, और बहुत ही ज नहीं के लिए जागाया अपने हैर पे, जैसे ही कित मेरे पास आया, मैंने इस हैरउल से अपने हैर को मसाच किया और उसके बाद मैंने अपना हैर वश किया इसचेंपो के साथ, तो इस शेंपो को जो है यूज करने लिए वन मन्त के लिए जो मेरे हैर लेंथ है उसके हिसाप से क्वांटिटी मुझे बहुत ही सही लगी अभी और दो से तीन बार जो है में इससे हैर वाश करूँगी तो इसको आपको क्या करना है कि वाटर में जो है थोड़ा से शैंपू डालके उसे घोल कर और फिर अपने बालों में अपलाए करे और शैंपू जो है बहुत ही अच्छे से लगाना चाहिए ताकि इवनली आपके स्कैल्प में हैर में अच्छे से वाश हो पाए तो मैंने इस शैंपू को यूज़ किया और यह मुझे अच्छा लगा आप वीडियो में देखेंगे कि मेरे हैर का जो है मेरे हैर बाउंसी ब बाउंसी टाइप की लग रहे थे हैर वाश ही है मेना उसके बाद और उसके बाद यह सीरम अप्लाए करना है तो इसमें आपको चाड़ दिया गया है जिसमें आपको बताये गया है कि आपको कैसे कैसे इसे एम आपके यूज लगारे यह वीक नूने इस तरीके से चाड़ लगाना है, फिर हैर वाश करना है, और सीरम लगाना है, तो इस तरीके से आपको यह रूटिन फॉलो करना है, तो ऐसे ही हम हैर वाश करते हैं, वीक में एक से दो बार ही हम हैर वाश करते हैं, तो उसी तरीके से मैंने रखा था, जैसे इन्हों रखा है, वैसे ही मैंने इसे अ करें और रहने दें. अब यह सेर्म जो है काफी water जैसा है. अच्छे से बिलकुर भी चिप चिपा नहीं है. सिर्फा नहीं है's आप अच्छे से इसको अपने साच कर सकते हैं, इस इस की बिलकुर हो जाता है मतलब आप में हैर में में हैर अपने मसाज करेंगे और यह बिल्कुल ही गायब हो जाएगा तो यह जो product है वो use करने में तो मुझे बहुत ही अच्छे लगे कोई ऐसे problem नहीं कि serum चिप चिपा है या hair oil जो है बहुत थिक है या shampoo जो है वो अच्छे से मेरे hair को clean नहीं कर रहा है इसका result क्या है मेरे hair पर वो देखने के में मेरे hair को जादर रॉफ ड्राय या फ्रीज़ी बना रहा है तो मैं इसे यूज नहीं करती मैं आज तक यूज कर रही हूँ इसका मतलब यह product मुझे अच्छा लगा है तभी में यूज कर रही हूँ अब आप मेरे hair को देख सकते हैं इन पूरे मंथ में मैंने सिफ यह hair shampoo, oil और serum ही लगाया है कोई भी hair pack, कोई भी straightener, कोई भी blow drive अगरा मैंने नहीं किया है बिना straightener के, बिना conditioner के मतलब इसमें ऐसा लिखा गया है कि आप कोई भी mild sulfate free और paraben free conditioner आप यूज कर सकते हैं इस product के साथ पर मैं इसका real effect देखना चाहती थी कि बिना conditioner के यह shampoo मेरे hair को dry कर देता है या अच्छा nourishment देता है तो मैंने, सच बताओ, मैंने conditioner भी use नहीं किया है और जो भी मैं आपको video clip यहाँ पर डालूँगी वो बिल्कुल conditioner बिना का ही है अब hair wash करने के बाद मेरे hair काफी जादा खुले-खुले चिपके-चिपके से नहीं रहते शाइनी भी लग रहे हैं और बहुत ही manageable लग रहे है और hair fall की बात करूँ तो आपको मैं यहाँ पर वीडियो में दिखाऊंगी कि जब यह product मुझे receive हुआ था और मैं अपना नाइट में जैसे कि हम कॉम करके अपने hair कूस होते हैं अब में वीडियो मुझे मिल जाएगा तो महाँ पर डाल दूगी तो मेरे hair fall जो होते हैं तो आप फ्लोर पे जब अपने बालों को गिरते हुए देखते हो कि मैं आप से कम्टेंड करूँ कि नहीं इस कितने अठा वर्क नहीं किया मेरे hair पर रीगोथ की बात करूँ तो यह serum जो है यह रीगोथ के लिए है तो इसे मैंने अपने फ्रंट सेक्शन पर मतलब इसे ट्राइकरने के आपके hair रीगोथ होते हैं कि नहीं जियसे है मैंने अपने यहां पर, जैसे यह से म मेरे ूरे सेरम जो है कि यहां पर ज्यूस किया है यहां पर मैं सो झाल कि कि मेरे जो फ्रेंट सेक्सन में बाल हैं यहां पर वो बेबी हैर आना स्टार्ट हो गया थे छोटे-छोटे बाल मुझे दिखने लगे हैं तो रीगोथ में भी यह काफी हेल्प करता है मैं ऐसा कहा सकती यह सीरम बहुत ही अच्छा है यूज करने में और काफी जादा कि वो पैसे किसी प्रोड़क्ट पर ढाल रहे हैं हैर कर पे या स्किन केर पे तो वो प्रोड़क्ट जादू कर देगा पर ऐसा नहीं होता है आपको अगर फिफ्टी परसेंट भी कोई चीज रिजल्ट देती है तो वो बर्थ है लेना अगर आपको बहुत जादा हैर्फल अगर आपको पसंद ही आता है तो आपको 6-month का प्लान ना लो और अगर आपको अच्छा लगता है तो आप इसे continue यूज कर सकते हो शैंपू, ओइलिंग और इन सब चीजों के अलावा जो हमारे हैर को हेल्दी रखने के लिए डायेट हमें लेना चाहिए बहुत सारी चीज अपने खाने में ज्यादा स्ट्रेस ना लें अपनी हैर ओइलिंग बगेरा भी टाइम से करें ज्यादा हीटिंग तूल जो है आप अपने हैर पे यूज ना करें जब तक बहुत ज़रूरी ना हो मैं यही मेरा ऑनेस्ट रिव्यू है वेदिक के अईरवेदिक कस्टमाइज हार कर लिए और मुझे ये किध अच्छा लगा है और मैं ज़रूरर होंगी कि एक बार ट्राइक करना बनता है एक बार आप जरूरद राए कर सकते हैं आइओब कि वीडियो आप लोगों के लिए हेल्फ रहा हो अच्छा लगा हो और अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और कोई क्वेस्टन होता आप मुझे से पूस सकते हैं कोई सजेशन होता आप मुझे बता सकते ह thank you very much